तो गाइस यहाँ पर वीवो के ना वी ट्वेंटी के जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन वाला डिवाइस है, उन सभी डिवाइस के ऊपर लगभग आज एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट रिलीज हो चुका है एंड जो अपडेट यहाँ पर मेरे को भी मिल चुका है। तो इस वीडियो के अंदर मैं थोड़ा डिटेल में इस अपडेट के बारे में बातचीत कर लूँगा एंड यहाँ पर मैं सेटिंग में जाके भी दिखा देता हूँ, जैसे कि देख सकते हो सिस्टम अपडेट के अंदर मेरे को एक अपडेट मिल चुका है एंड इस अपडेट का लॉक क्या है, अपडेट का वर्जन क्या है, वो तो सभी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा। साथ ही साथ ये जो है अपडेट मैं यहाँ पर कर लेता हूँ अभी एंड करने के बाद ना क्या क्या चेंजेस देखने को मिल जाता है एंड क्या कुछ प्रॉब्लम्स वगैरह है, क्या पर क्या कुछ आपको इंप्रूवमेंट भी देखने को मिल जाते हैं, वो सभी चीज़ें इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल में बता दूंगा। तो चलो मैं यहाँ पर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, अपडेट को भी यहाँ पर शुरू करता हूँ एंड वीडियो को भी यहाँ पर स्टार्ट कर देता हूँ। एंड साथ साथ में यहाँ पर मैं एक और चीज़ बता दूँ, वीवो के iQOO 7 के ऊपर भी एक नया अपडेट आया है, तो उस अपडेट को भी इस वीडियो के अंदर मैं ऐड कर दूंगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाइम स्टैम्प आपको मिल जाएगा। तो चलो यहाँ पर वीडियो को शुरू करता हूँ, बट उससे पहले बता दूँ भाई वीडियो का जो इन्फॉर्मेशन है मेरे साथ जो गाइस पर करण भाई ने शेयर किया है एंड जो गाइस पर राघव भाई ने शेयर किया, तो दोनों का थैंक्स इन्फॉर्मेशन मेरे साथ यहाँ पर शेयर करने के लिए। तो गाइस यहाँ पर जो मेरा वीवो का वी ट्वेंटी है उसको मैंने अपडेट कर लिया है। इस अपडेट देने के बाद ना सबसे पहला जो मेरे को चेंज देखने को मिला मिला है गाइस इसके डायल के अंदर, मतलब जो फ़ोन वाला एप्लीकेशन है उसके अंदर। तो इसका जो लुक एंड डिज़ाइन वगैरह है पहले से बहुत ही ज़्यादा चेंज इन्होंने यहाँ पर कर दिया है। एंड लिटरली इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया था बहुत टाइम पहले, जब एप्लीकेशन अपडेट का मैं वीडियो बनाता हूँ उस जगह पर मैंने ऐड किया था ये वाला कॉलर ऐप। तो बेसिकली इसका जो लुक एंड डिज़ाइन वगैरह इस अपडेट देने के बाद कुछ आपको ऐसा देखने को मिल जाता है। एंड उसके अलावा भाई यहाँ पर इस vivo v20 21 इस एडिशन का मैंने अपडेट लॉग ही तो आपको नहीं बताया, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। तो इस फोन का जो ओल्ड वर्जन है 1.70.40 का है, नया सॉफ्टवेयर अपडेट वर्जन 1.70.41 का है, अपडेट का साइज़ है वन थर्टी फोर एम बी के आसपास। एंड इस अपडेट के ऊपर जैसे कि इन्होंने सबसे पहला काम किया सिस्टम के ऊपर update to the August 2021 Google security patch to improve system security. तो इस अपडेट के बाद आपको अगस्त महीने का सिक्योरिटी पैच मिल जाता है वीवो के वी ट्वेंटी के ट्वेंटी ट्वेंटी वन वाले एडिशन के ऊपर। एंड नेक्स्ट भाई यहाँ पर इन्होंने काम किया fix the issue of occasional system restart to improve system stability. तो फ़ोन का जो सिस्टम है वो यहाँ पर मतलब ऑटोमेटिकली रिस्टार्ट हो रहा था, स्टेबल नहीं था, तो उसको अभी यहाँ पर इन्होंने स्टेबल किया है। एंड लास्ट जो यहाँ पर चीज़ है नेटवर्क के अंदर भाई ये चीज़ मेरे को यहाँ पर सही लगा, optimize the WiFi adaptability to fix the issue instability when connection to some WiFi device. तो बेसिकली ना जब vivo v20 को आप वाईफाई के साथ कनेक्ट वगैरह करते हैं तो उस टाइम भाई मतलब वो स्टेबल नहीं था, हाँ वाईफाई डिस्कनेक्ट हो जाता था ऑटोमेटिकली अगर आपके फ़ोन में मतलब एक दो तीन वाईफाई नेटवर्क सेव थे। यहाँ पर क्या होता है कि ऑटोमेटिकली एक छोड़ के दूसरे में कनेक्ट हो जाता था या फिर ऑटोमेटिकली वो डिस्कनेक्ट हो रहा था, तो वाईफाई कनेक्शन के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट करने ठीक किया, मैंने यहाँ पर चेक भी किया है। एंड साथ ही साथ अगर आपको गेमिंग के टाइम ना नेटवर्क की कोई प्रॉब्लम देखने को मिल रही, प्रॉब्लम को भी यहाँ पर उन्होंने ठीक किया है। यहाँ पर एक बात है जो बैटरी ड्रेनिंग इशू है या फिर जो बैटरी बहुत ज़्यादा कंज्यूम हो रहा है वो चीज़ यहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाती है इस अपडेट के बाद। उस चीज़ को यहाँ पर इन्होंने ठीक नहीं किया, जस्ट इन्होंने इस अपडेट के अंदर जैसा मैंने बोला डायल के अंदर चेंज किया एंड जो है वाईफाई कनेक्शन को पहले से अच्छा किया। तो नॉर्मली यहाँ पर ना यही दो चेंजेस आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट तो चीज़ है भाई इसका जो मैंने आपको सिक्योरिटी पैच का लॉग नहीं दिखाया था, तो बेसिकली इस अपडेट के बाद आपको अगस्त महीने का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाता है, बट गूगल प्ले सिस्टम आपको अभी तक जून का ही देखने को मिल जाता है।
तो नॉर्मली कैसे यहाँ पर vivo v20 के 2021 वाले एडिशन की मैंने यहाँ पर अपडेट की बात कर ली है। अभी यहाँ पर बात करते हैं थोड़ा बहुत iQOO 7 के अपडेट के बारे में। तो iQOO 7 का जो ओल्ड वर्जन है 1.72.9 का है, लेटेस्ट जो सॉफ्टवेयर अपडेट वर्जन आया है 1.72.12 का है। अपडेट का जो साइज है टू टू फोर एम बी का आया है। एंड इस अपडेट के अंदर जैसे कि उन्होंने काम किया सिस्टम के ऊपर update to the August 2021 Google security patch to improve system security. तो इस अपडेट के बाद आपको iQOO 7 के ऊपर अगस्त महीने का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ गाइस यहाँ पर उन्होंने काम किया है fix the issue where the system occasionally restart to improve system stability. तो अगर आपका सिस्टम ऑटोमेटिकली रिस्टार्ट हो रहा था तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पर उन्होंने सॉल्व किया है, उसको स्टेबल किया है। एंड जो यहाँ पर लास्ट काम इन्होंने किया है गेम के अंदर optimize the compatibility between the system and some third party games. तो कुछ गेमिंग एप्लीकेशन थी जो यहाँ पर सही तरीके से ऑप्टिमाइज नहीं था iQOO 7 के ऊपर, तो उसको ऑप्टिमाइज किया गया है। एंड साथ ही साथ यहाँ पर कुछ चीज़ें बता दूँ, इस अपडेट देने के बाद गेमिंग एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा स्मूथ हो चुका है, फ़ोन बहुत ज़्यादा स्मूथ हो चुका है। एंड जो हीटिंग इशू देखने को मिल रही थी उसको भी यहाँ पर उन्होंने रिजॉल्व किया है। साथ ही साथ अगर आपको बैटरी रनिंग का भी इशू देखने को मिल रहा था तो उस प्रॉब्लम को भी यहाँ पर उन्होंने ठीक किया iQOO 7 के ऊपर। तो iQOO 7 के ऊपर ना इन्होंने बहुत सारे काम किए इस अपडेट के बाद। तो बेसिकली मैं बोलना चाहूँगा अगर कोई भी यहाँ पर iQOO 7 यूज़ करता है तो भाई आप ये वाला अपडेट अगर आया है तो कर सकते हो। एंड साथ ही साथ इस अपडेट देने के बाद आपको जो सिक्योरिटी पैच है अगस्त का देखने को मिल जाता है। एंड बाकी उसके अलावा एक और जो चीज़ है इस अपडेट देने के बाद जो मेन चीज़ आपको bgmi के अंदर ई स्पोर्ट मोड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ जो यहाँ पर फोर डी वाइब्रेशन का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर वॉइस चेंजर का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है इस अपडेट के बाद। तो इसलिए मैं बोलना चाहता हूँ बहुत ही अच्छा एंड इंटरेस्टिंग अपडेट है iQOO 7 के लिए। तो जिनको भी अपडेट मिला है अपडेट आप यहाँ पर कर लेना। एंड बाकी भाई जितनी भी इन्फॉर्मेशन थी मेरे पास इन दोनों फ़ोन के अपडेट के बारे में मैंने जस्ट आपके साथ शेयर कर दिया। अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आए तो बस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर सब्सक्राइब कर सकते हो। एंड बाकी मिलता हूँ के साथ नेक्स्ट वीडियो में।